व्यूअर्स स्टूडेंट्स आज हम डिस्कस करना चाहेंगे बीएससी पार्ट फ़र्स्ट में जो सेल बायोलॉजी है, कोशिका विज्ञान, उसका जो नेक्स्ट कोशिकांग है गोल्जी काय के बारे में, गोल्जी बॉडी के बारे में। देखिए, गोल्जी बॉडी जो कोशिकांग है, वो एक इम्पोर्टेंट सेल ऑर्गेनल्स है, जो सभी कोशिकाओं में पाया जाता है। विशेषकर उन कोशिकाओं में जिनका कार्य सिक्रीशन है, यानी किसी एंजाइम या हार्मोन का सिक्रीशन करना है, उन कोशिकाओं में गोल्जी बॉडी सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। गोल्जी नाम कैसे पड़ा इसका? क्योंकि इस सेल ऑर्गेनल की खोज है, वो कैमिलो गोल्जी नामक एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने की थी। उन्होंने जो बार्न ओवल होता है, उल्लू होता है, उस उल्लू के ब्रेन के में उपस्थित जो न्यूरॉन्स है उनको माइक्रोस्कोप से ऑब्जर्व किया, देखा, तो उसमें उन्हें ब्लैक कलर के डॉट्स दिखाई दिए। चूँकि उन्होंने सेल को सिल्वर नाइट्रेट से और ओस्मियम टेट्रा ऑक्साइड से स्टेन किया था, अभिरंजित किया था, इसलिए उसे आ, वो ब्लैक कलर के कोशिकाओं में केंद्रक के पास छोटे छोटे डॉट्स दिखाई दिए, जिसे उस उन्होंने केम गोल्जी काय कहा। इसके अलावा जो एक साइंटिस्ट और हैं बेकर, उन बेकर ने आ, इनको नाम दिया लिपोकोंड्रिया, क्योंकि उन्होंने आ, उसे सूडान डाई, सूडान ब्लैक नामक एक डाई होती है, उससे उनको स्टेन किया। चूँकि सूडान केवल लिपिड को स्टेन करती है, इसलिए उन्होंने नाम दिया इसको लिपोकोंड्रिया। पर्नर नामक साइंटिस्ट ने प्लांट सेल में इनको देखा और इनको एक जाली के रूप में इनको नज़र आया कि इस प्रकार से आ, आ, ये जो स्टेक्स के रूप में पाए जाते हैं, जाली के रूप में पाया जाता है, नेटवर्क पाया जाता है, इसलिए गोल्जी बॉडी को उन्होंने नाम दिया डिक्टियोसोम। डिक्टियोसोम नाम दिया पर्नर ने। हालांकि बाद में, क्योंकि डिक्टियोसोम का मतलब होता है नेट, नेट यानी जाल, जो जाल होता है, जाली का वत स्ट्रक्चर होती है, ये उनको पता लगा, इसलिए इन्होंने इसका नाम दिया डिक्टियोसोम। लेकिन अब इसे गोल्जी बॉडी ही कहते हैं, जो कि केमिलो गोल्जी नामक साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया था। सबसे ज़्यादा मैंने कहा कि इसकी संख्या है वो सिक्रेटरी सेल्स होती हैं, जैसे यकृत कोशिका है, लीवर सेल्स हैं। इसके अलावा जो न्यूरॉन्स होती हैं, ब्रेन्स है, तंत्रिका कोशिकाएं हैं, उनमें भी इनकी संख्या ज़्यादा पाई जाती है गोल्जी काय की, क्योंकि वहाँ पर भी कोशिकाओं को सिक्रीशंस वगैरह बाहर भेजने होते हैं। इसके यदि हम स्ट्रक्चर देखें तो इस स्ट्रक्चर में तीन चीज़ें होती हैं, सिस्टर्नी, वेसिकल्स और vacuoles. There are three parts of Golgi body. First जो नाम है उसको हम बोलते हैं सिस्टर्नी। सिस्टर्नी का मतलब होता है यहाँ पे जो बेसिकली फ्लैटन स्ट्रक्चर है, फ्लैटन तो उसको सिस्टर्नी कहते हैं। वेसिकल्स मतलब छोटी-छोटी स्ट्रक्चर होती हैं, उनको हम वेसिकल्स कहते हैं। और एक होता है वैक्यूल्स। तो सिस्टर्नी क्या होती हैं, इसके स्ट्रक्चर देखते हैं। सिस्टर्नी चपटी समानांतर रचनाएँ हैं जो एक के ऊपर एक उपस्थित होती हैं। इनकी संख्या एक समूह में तीन से लेकर सात तक होती है। दो सिस्टर्नी के मध्य 20 से 30 नैनोमीटर का अवकाश होता है, राइट। सिस्टर्नी की जो गुहा है वो लगभग 150 अंगस्ट्रांग चौड़ी होती है। सिस्टर्नी का समूह यानी इस प्रकार से फ्लैटन स्ट्रक्चर होती है। ये जो गुहा है ये 150 अंगस्ट्रांग होती है और इस प्रकार एक के ऊपर ये सिस्टर्नी पाई जाती हैं। इसके आगे हम इसका डायग्राम देखते हैं। सिस्टर्नी का समूह एक ध्रुवीय रचना है। इसका केंद्रक के पास वाला भाग जो है वो फॉर्मिंग फेस कहलाता है, समीपस्थ भाग होता है, और केंद्रक से दूर जो कि झिल्ली की ओर होता है वो मैच्योरिंग फेस या परिपक्वन क्षेत्र कहलाता है। फॉर्मिंग फेस जो है, जो केंद्रक के पास होता है वो उत्तल प्रकार का होता है। ये केंद्रक झिल्ली के निकट होता है या अंतर्प्रदेवी जालिका के पास होता है। और नई जो सिस्टर्नी वो इसी रीजन से बनती है, जबकि मैच्योरिंग फेस है वो अवतल प्रकार का होता है और जो प्लाज्मा झिल्ली के निकट होता है। जैसे मैंने कहा था जो परिपक्वन क्षेत्र होता है वो हमेशा अवतल आकार का होता है। ओके, जो सिस्टर्नी से जो सिक्रेटरी वेसिकल्स बनते हैं वो इसी क्षेत्र में बनते हैं। सिस्टर्नी की परिधि में सूक्ष्म छिद्र पाए जाते हैं जिन्हें फेनेस्ट्रा कहते हैं। दो सिस्टर्नी के मध्य एक सघन पदार्थ होता है जिसे इंटरसिस्टर्नल एलिमेंट कहते हैं। ये कण सीमेंट के समान कार्य करते हैं जिससे कि सिस्टर्नी आपस में जुड़ी रह सकती हैं, सिस्टर्नी को जोड़े रखने का कार्य करते हैं। जैसे एक ये एक डायग्राम है, जैसा कि हमें पता है कि जैसे ये वाला पार्ट है, ये शुरुआत का ये केंद्रक के पास होता है तो ये सिस फेस कहलाता है, यानी इसको हम मैन्युफैक्चरिंग फेस, निर्माणकारी क्षेत्र कहेंगे। और ये जो दूसरा जो पार्ट है, ये वाला नीचे वाला, ये परिपक्वन क्षेत्र या ट्रांस क्षेत्र कहलाता है, मैच्योरिंग फेस या ट्रांस फेस कहलाता है। यानी इधर से सिस्टर्नी, नई सिस्टर्नी है वो बनती हैं और इधर है वो परिपक्व होकर के आगे की ओर स्थापित होती रहती हैं। ये जो लंबी स्ट्रक्चर हैं इनको हम सिस्टर्नी कहते हैं। और इसके पास पास में जो छोटी छोटी इस प्रकार के स्ट्रक्चर हैं they are known as vesicles. बड़ी होती हैं उनको वे, वेक्यूल्स कहते हैं और छोटी होती हैं उनको वेसिकल्स कहते हैं।
तो जैसे ये नई वेसिकल्स हैं, सिक्रेटरी वेसिकल्स हैं, फॉर्मिंग वेसिकल्स हैं, ये बनती रहती हैं और अपना पदार्थ बाहर की तरफ डालती रहती हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर है इसको हम कहते हैं cisternae maturing phase, cisternae forming phase. जैसे ये स्ट्रक्चर है फॉर्मिंग फेस, ये मैच्योरिंग फेस, ये उत्तल आकार की है, ये अवतल आकार की है। इधर केंद्रक होता है और उस साइड में होती है कोशिका की membrane, plasma membrane. Okay, vesicles क्या होते हैं? वेसिकल्स 40 से 80 नैनोमीटर व्यास वाली संरचनाएं हैं। इनका निर्माण सिस्टर्नी से होता है, जैसे मैंने अभी बताया बडिंग द्वारा होता है। वेसिकल्स में अंतःस्रावी जालिका तथा गोल्जी बॉडी के स्रावी उत्पाद उपस्थित होते हैं, अतः इसे स्रावी वेसिकल्स भी कहते हैं। वेसिकल्स जो होते हैं they are known as secretory vesicles. स्रावी उत्पादों का संघनन होने के कारण ये वेसिकल्स जाइमोजन ग्रेन्यूल्स में रूपांतरित हो जाते हैं, क्योंकि इनमें Enzymes होते हैं, इन एक्टिव Enzymes होते हैं, कुछ Hormones भी पाए जाते हैं, सके प्रोटीनेशियस पदार्थ होते हैं। वैक्यूल्स ये स्वच्छ पारदर्शी गोलाकार रचनाएं होती हैं। ये सिस्टर्नी का रूपांतरित आ, दूसरा पार्ट होता है और इसमें भी कणिकीय पदार्थ भरे रहते हैं, ग्रेन्युलर मटेरियल होता है, जिनका काम है धात्विक लवणों का अपचयन करना। जो साल्ट होता है, मेटेलिक साल्ट, उसका रिडक्शन वैक्यूल्स में पाए जाने वाले एंजाइम करते हैं, तभी इस ये सिल्वर नाइट्रेट से अभिरंजित होते हैं। गोल्जी बॉडी का फॉर्मिंग फेस सिस क्षेत्र, मैच्योरिंग फेस ट्रांस क्षेत्र कहलाता है, मैं जो बता चुका हूँ। सिस यानी जहाँ बनता है न्यू फॉर्मिंग, और जहाँ जो बन करके परिपक्व हो जाता है मैच्योरिंग, उसको हम बोलते हैं ट्रांस फेस। विभिन्न पदार्थों का संश्लेषण सिस रीजन में, जबकि सिक्रीशन ट्रांस रीजन में होता है। ट्रांस रीजन को ट्रांस गोल्जी नेटवर्क भी कहते हैं। गोल्जिकाई के चारों ओर जोन ऑफ एक्सक्लूजन होता है, यानी एक ऐसा क्षेत्र होता है जिसमें अन्य कोशिकांग अनुपस्थित होते हैं। ऐसा क्लियर जोन जिस भी सेल ऑर्गेनल्स के चारों ओर होता है, उस जोन को, उस क्षेत्र को स्वच्छ क्षेत्र या जोन ऑफ एक्सक्लूजन कहते हैं। ये सेंट्रियोल है, माइक्रोट्यूबुल्स हैं, इनके चारों ओर भी जोन ऑफ एक्सक्लूजन होता है। अब हम बात करते हैं इसके केमिकल कंपोजिशन की, क्योंकि किस किस से बनी होती है। साठ परसेंट प्रोटीन और चालीस परसेंट लिपिड जो है वो गोल्जी बॉडी में पाए जाते हैं। लिपिड की बात करें तो इसमें लेसिथिन, स्फिंगोलिपिन और फॉस्फेटिडिल कोलिन सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, क्योंकि इन्हीं के द्वारा जो इस सिस्टर्नी की जो वाल है, सिस्टर्नी की जो झिल्लियाँ हैं वो बनी हुई होती हैं। कार्बोहाइड्रेट्स की बात करें तो इसमें sialic acid, fucose, glucose amine और गैलेक्टोज पाए जाते हैं। और एंजाइम की बात करें तो इसमें ज़्यादातर मात्रा में जो मेटाबॉलिज्म से संबंधित एंजाइम पाए जाते हैं, जैसे थियामिन पायरोफॉस्फेट, टीपीपी, ग्लाइकोसिल ट्रांसफरेज जो कि यूडीपी गैलेक्टोज है, यूडीपी एसिटिल ग्लूकोज एमीन है, और एसिड फॉस्फेटेज है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज है, न्यूक्लियोटाइडेज है, ये एंजाइम भी पाए जाते हैं। चूँकि इन Enzymes के द्वारा, जैसे एसिड फॉस्फेटेज है, इसी से बाद में वेसिकल्स है वो लाइसोसोम में कन्वर्ट हो जाती है, जिसके द्वारा, जिसमें इस प्रकार के हाइड्रोलाइटिक Enzymes पाए जाते हैं। अब बात करते हैं हम गोल्जी बॉडी के क्या-क्या काम है, फंक्शन क्या है। तो गोल्जी बॉडी सेल ऑर्गेनल्स वो सेल ऑर्गेनल्स हैं जिसमें विभिन्न प्रकार के स्रावी पदार्थों का निर्माण होता है और साथ ही साथ यहाँ पे पदार्थों का आ, क्या कहते हैं रूट या ट्रांसपोर्ट जो होता है वो डिसाइड होता है। इसलिए इसको आ, हम कोशिका का जो ट्रैफिक पुलिसमैन ऑफ ये कह सकते हैं, इसको ट्रैफिक पुलिसमैन कह सकते हैं, क्योंकि ये जो भी प्रोटीन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बनती है वो गोल्जी बॉडी में आती है और गोल्जी बॉडी से ही वो आ, सेल के अन्य जो भाग हैं, कोशिका झिल्ली है या सेल से बाहर है, उसका फैट यहीं डिसाइड होता है, उसका भाग्य यहीं डिसाइड होता है, निश्चित होता है कि वो प्रोटीन है वो कहाँ जाएगी, कोशिका के बाहर जाएगी या कोशिका के अंदर केंद्रक में जाएगी या किसी अन्य सेल ऑर्गेनल्स में जाएगी। उसको निश्चित जो है वो गोल्जी बॉडी के अंदर उपस्थित जो कैरियर प्रोटीन्स होती हैं, जो एंजाइम होते हैं, वो करते हैं। तो इसका फंक्शन हम एक एक करके देखते हैं। ग्लाइकोप्रोटीन का सिंथेसिस है वो यहीं पे होता है। जैसे मैंने कहा जो प्रोटीन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर बनती हैं वो प्रोटीन के ऊपर ग्लाइकोजन जो है उसका जुड़ना, कार्बोहाइड्रेट्स मोइटीज का जुड़ना है वो कहाँ होता है, गोल्जी बॉडी में होता है। तो प्रोटीन है वो बनी और उस प्रोटीन के ऊपर ये जैसे मैनोज है, एन एसिटिल ग्लूकोज एमीन है, ये आके जुड़ते हैं और ये जुड़ कर के ये गोल्जी बॉडी में इस प्रकार से ये स्ट्रक्चर बनाते हैं और ये कहलाता है ग्लाइकोप्रोटीन। जैसे प्रोटीन के ऊपर एन एसिटिल ग्लूकोज एमीन, इसका नाम है एन एसिटिल ग्लूकोज एमीन, ये हो गया फ्यूकोज और ये हो गया सिएलिक एसिड, ये तीनों कार्बोहाइड्रेट मोइटीज होती हैं। इसी प्रकार ग्लाइकोलिपिड का संश्लेषण भी यहाँ होता है। ग्लाइकोलिपिड यानी लिपिड के ऊपर कार्बोहाइड्रेट मोइटीज का जुड़ना, गैंग्लियोसाइड्स एंड ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड जो है वो इसका एग्जाम्पल है। इसके अलावा प्रोटीन जो है वो इमेच्योर प्रोटीन है, उसका संश्लेषण तो होता ही है क्योंकि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रोटीन बनती हैं, जैसे जिनको हम जाइमोजन ग्रेन्यूल्स कहते हैं, सेक्रेटरी ग्रेन्यूल्स कहते हैं। तो जाइमोजन इनएक्टिव जो प्रोटीन होती हैं, निष्क्रिय जो प्रोटीन होती हैं, जो कि अभी एक्टिव नहीं हुई होती हैं, उनको कहते हैं। इनएक्टिव जितने भी एंजाइम होते हैं they are known as zymogen. जैसे आपने सुना होगा कि हमारे पेट के अंदर पेप्सिनोजन है और ट्रिप्सिनोजन जो है प्रोरेनिन है, पेप्सिनोजन, ये एंजाइम है वो सिंथेसिस होते हैं आमाशय में और वो बाद में पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो पेप्सिनोजन एक प्रकार का जाइमोजन है। रिन्यूअल ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये भी इसका फंक्शन होता है। लाइसोसोम का फॉर्मेशन, पिगमेंट का फॉर्मेशन, एक्रोसोम का फॉर्मेशन, न्यूरोसिक्रीशन जो होता है, निसल बॉडी जो न्यूरोसिक्रेटरी, और मोलिकुलर प्रो, प्रोसेसिंग जो है, यानी जैसे इंसुलिन नामक जो हार्मोन है वो पहले प्री प्रो इंसुलिन होता है, उसके बाद में वो इंसुलिन में कन्वर्ट होता है। ये सारे काम गोल्जी बॉडी में होते हैं। और प्लांट सेल के अंदर जो सेल वॉल का निर्माण होता है, जो पेक्टिन और हेमीसेलुलोज होते हैं, उसकी सहायता से जो सेल वॉल बनती है वो भी यहाँ पे गोल्जी बॉडी में ही होती है। तो जैसे हम एक एक करके देखते हैं, सिंथेसिस ऑफ ग्लाइकोप्रोटीन, राइबोसोम द्वारा प्रोटीन का संश्लेषण होता है। ये प्रोटीन अंतःप्रदेवी जालिका में पहुंचती है, जहां पर मैनोज तथा एन एसिटिल ग्लूकोज एमीन की पार्श्व श्रृंखला प्रोटीन से जुड़ती हैं। ये अणु गोल्जी इकाई की सिस्टर्नी में प्रवेश करते हैं। सिस्टर्नी में गैलेक्टोज, फ्यूकोसियालिक एसिड की जो श्रृंखलाएं हैं वो साइड चेन से जुड़ी रहती हैं। इस प्रकार प्रोटीन है वो ग्लाइकोप्रोटीन में लिपिड कन्वर्ट हो जाती है। इसी प्रकार ग्लाइकोलिपिड की बात करें तो गोल्जी बॉडी में गैंग्लियोसाइड्स जो हैं और ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड का संश्लेषण होता है। ये लिपिड ग्लाइकोसाइडेशन एवं ग्लाइकोलिपिड में रूपांतरित होता है। ये क्रिया ट्रांसफेरेज नामक एंजाइम द्वारा प्रेरित होती है। प्रोटीन तो पता ही है, राइबोसोम्स जो हैं वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे होते हैं, वहाँ प्रोटीन का निर्माण होता है और ये प्रोटीन रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गोल्जी कोई की सिस्टर्नी में पहुँचते हैं, राइट। तो एक प्रकार का एक नेटवर्क होता है जिसको G E R L pathway कहते हैं। ये जी ई आर एल पाथवे जो है गोल्जी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और लाइसोसोमल पाथवे होता है, G E R L pathway, अर्थात एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गोल्जी बॉडी और गोल्जी बॉडी से लाइसोसोम जो है उसका निर्माण होता रहता है। ये सांद्रित प्रोटीन जो हैं सिस्टर्नी सिस्टर्नी में निर्जलीकरण द्वारा प्रोटीन का सांद्रण होता है, यानी प्रोटीन कंसंट्रेट होती है। ये सांद्रित प्रोटीन जाइमोजन ग्रेन्यूल या सेक्रेटरी ग्रेन्यूल कहलाती है। जाइमोजन ग्रेन्यूल के चारों ओर सिस्टर्नी झिल्ली बना देती है, जिस जिसे पैकेजिंग ग्रेन्यूल कह सकते हैं। ये जाइमोजन ग्रेन्यूल प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज्ड हो जाती है तथा उसमें पदा, उपस्थित पदार्थ बाहर की ओर, कोशिका से बाहर की ओर स्रावित हो जाते हैं। तो वो जाइमोजन का मतलब वही है जो निष्क्रिय प्रोटीन होती हैं, जो अभी एक्टिव नहीं है, कोशिका के बाहर उनको भेजना है, वो ग्रेन्यूल्स हैं वो बाहर इसी के वेसिकल्स से बनती हैं। म्यूसीजन ग्रेन्यूल्स का भी ये फॉर्मेशन होता है गोल्जी बॉडी द्वारा। ग्लाइकोप्रोटीन रक्तवाहिनियों से सल्फर सल्फेट की क्रिया करके म्यूसीजन में परिवर्तित हो जाता है। इस म्यूसीजन के चारों ओर झिल्ली सिस्टर्नी द्वारा झिल्ली प्रदान की जाती है, जिससे म्यूसीजन कणिका का निर्माण होता है। ये म्यूसीजन कणिकाएं प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा बाहर स्रावित हो जाती है।
नई जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसका निर्माण भी आ, ये इसके वेसिकल्स होते हैं गोल्जी बॉडी के, उसके द्वारा होता है। गोल्जी काय द्वारा स्रावित वेसिकल प्लाज्मा झिल्ली के आ, साथ संगलित हो जाती है तथा वेसिकल द्वारा पदार्थ जो होते हैं, वेसिकल में जो पदार्थ होते हैं वो प्लाज्मा झिल्ली को ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं, नई प्लाज्मा मेम्ब्रेन बन जाती है। नेक्स्ट है लाइसोसोम का फॉर्मेशन। जैसे मैंने अभी बताया कि जी ई आर एल पाथवे होता है, उसी प्रकार गोल्जी काय द्वारा प्राथमिक लाइसोसोम का निर्माण किया जाता है। गोल्जी काय का जी ई आर एल क्षेत्र प्राइमरी लाइसोसोम का निर्माण करता है क्योंकि इसमें एसिड फॉस्फेटेज एंजाइम होता है। क्योंकि सबसे पहले जैसे केंद्रक है, केंद्रक के पास जो है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती हैं और उन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कुछ वेसिकल्स निकलती हैं, वो वेसिकल्स है वो गोल्जी बॉडी का निर्माण करती हैं। गोल्जी बॉडी से फिर एक सेक्रेटरी वेसिकल्स निकलती हैं और वो वेसिकल्स हैं वो फिर लाइसोसोम बनाती हैं जिसके अंदर एसिड फॉस्फेटेज पाया जाता है। तो ये इस प्रकार का पाथवे जिसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होती है हाँ, हाँ, उसमें जो प्रोटीन बनती है वो आती है इस प्रकार की आ, जो है वेसिकल्स में जो फॉर्मिंग फेस में आती है, उससे फिर ये गोल्जी बॉडी बनती है, सिस्टर्नी बनती है, सिस्टर्नी से फिर आपका जो है सेक्रेटरी ग्रेन्यूल्स बनता है और सेक्रेटरी ग्रेन्यूल में जो एंजाइम आ जाते हैं जैसे एसिड फॉस्फेटेज, तो वो फिर कन्वर्ट हो जाता है प्राइमरी लाइसोसोम में। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये पूरी की पूरी जो है वो कहलाती है लाइसोसोम का फॉर्मेशन। पिगमेंट का फॉर्मेशन भी गोल्जी बॉडी द्वारा होता है। मेलानिन पिगमेंट का संश्लेषण किया जाता है। मुर्गी के भ्रूण की रेटिनल सेल, रेटिनल कोशिका, सैलामेंडर में ऊसाइट में मेलानिन का निर्माण, ये भी गोल्जी बॉडी द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट काम है एक्रोसोम फॉर्मेशन। जो स्पर्म होते हैं, स्पर्म की जो बाहरी शीर्ष पार्ट होता है शुक्राणुओं का, उसको हम एक्रोसोम कहते हैं। गोल्जी काय के द्वारा होता है। यहाँ पे कुछ छोटी वेसिकल्स होती हैं जिसके चारों ओर सेकेंद्रित सिस्टर्नी उपस्थित होती हैं। जो जो परिवर्धन होता है सिस्टर्नी की व्यवस्था अनियमित हो जाती है, वेसिकल का रूपांतरण आवृत रिक्तिका के द्वारा हो जाता है। इस रिक्तिका में प्रोएक्रोसोमल ग्रेन्यूल का निर्माण होता है। ये रिक्तिका केंद्रक के अग्रभाग की तरफ माइग्रेट करती तथा बड़ी होकर एक्रोसोमल ग्रेन्यूल का निर्माण करती है। तो जो शुक्राणु जो होता है उस शुक्राणु का जो हेड पार्ट होता है उसके ऊपर जो टोपीनुमा संरचना होती है उसको हम एक्रोसोम कहते हैं और ये एक्रोसोम जो गोल्जी बॉडी के वेसिकल्स हैं उनके द्वारा ही होता है क्योंकि इसमें हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पाए जाते हैं, जल अपघटनी एंजाइम पाए जाते हैं। इसी प्रकार न्यूरोसिक्रीशन जो Hormones होते हैं वो भी गोल्जी बॉडी द्वारा होता है। जैसे मैंने कहा कि न्यूरॉन्स होते हैं उनमें निसल ग्रेन्यूल्स के रूप में ये पाए जाते हैं। तो न्यूरोसिक्रीशन न्यूरॉन्स के द्वारा जो हार्मोन है वो गोल्जी बॉडी द्वारा ही सिक्रीट होते हैं।
ठीक है, तो जैसे आपने सुना होगा पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर जो न्यूरोहाइपोफाइसिस वाला पार्ट होता है, पीछे वाला एडिनोहाइपोफाइसिस और न्यूरोहाइपोफाइसिस, उस न्यूरोहाइपोफाइसिस में जो एंजाइम हार्मोन्स आते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल है ऑक्सीटोसिन है, ऑक्सीटोसिन के अलावा जैसे एडीएच है, एंटी डायूरेटिक हार्मोन है, इनका secretion हाइपोथैलेमस की न्यूरॉन्स करती हैं और न्यूरॉन्स के अंदर गोल्जी बॉडी होती हैं, वही ये secretion करती हैं और ये फिर पिट्यूटरी ग्लैंड में आ जाते हैं। इसके अलावा मोलिकुलर प्रोसेसिंग भी इस गोल्जी बॉडी द्वारा होता है। जो भी Enzymes हैं, हार्मोन्स हैं, उनका प्रोसेसिंग है वो यहाँ पे होता है। जैसे फॉर एग्जांपल प्रो इंसुलिन होता है, इंसुलिन जो है वो अग्नाशय की कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है, सो इसे प्री प्रो इंसुलिन कहते हैं। और इसके अंदर दो चैन होती हैं और वो दो चैन पहले टूटती हैं और उनके बीच में डाइसल्फाइड बॉन्ड बन जाता है। सल्फर सल्फर बॉन्ड यदि बनेगा दो चैन के बीच में, जैसे मान लीजिए एक चैन ये है अमीनो एसिड की श्रृंखला, एक ये है, और इन दोनों के बीच में इस प्रकार सल्फर सल्फर बॉन्ड बन जाता है, तब ये फिर कहलाता है इंसुलिन। तो प्रो प्री प्रो इंसुलिन जो है उससे इंसुलिन का निर्माण है वो भी बेसिकली गोल्जी बॉडी में होता है। Formation of cell wall, plant cell में गोल्जी वेसिकल्स द्वारा सेल प्लेट का निर्माण होता है। इन वेसिकल्स में पेक्टिन हेमिसेलुलोज भरा रहता है और इनसे सेल वाल का निर्माण होता है। इसकी उत्पत्ति जैसे मैंने अभी जी ई आर एल पाथवे कहा है, तो ये अंतःप्रदेवी जालिका है, उस जालिका से ही छोटे छोटे वेसिकल्स बनते हैं और उनसे फिर सिस्टर्नी का निर्माण होता है। आर ई आर होता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, उसमें से यदि राइबोसोम हट जाते हैं तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहलाती है। उससे छोटे छोटे वेसिकल्स बनते हैं और ये आपस में फ्यूज होकर के सिस्टर्नी बनाते हैं और ये सिस्टर्नी जो है वो गोल्जी बॉडी बनाती है। तो गोल्जी काय को बनाए रखने के लिए केंद्र की उपस्थिति आवश्यक है। केंद्र की अनुपस्थिति में गोल्जी बॉडी का आकार छोटा होता चला जाता है, अर्थात जो कोशिका में जो ध्रुवता है गोल्जी बॉडी के कारण होती है, क्योंकि केंद्र के पास इसका सिस भाग होता है जिसको फॉर्मिंग फेस कहते हैं, निर्माणकारी क्षेत्र कहते हैं। छोटे-छोटे यहाँ पे सिस्टर्नी होते हैं और जो झुल्ली की तरफ होता है वहाँ बड़े बड़ी सिस्टर्नी पाई जाती हैं जिसको मेच्योरिंग फेस कहते हैं, ट्रांस फेस कहते हैं। और ये जो पार्ट है ट्रांसफेस वाला, जो ट्रांसफेस वाला जो पार्ट है वो ट्रांसफेस वाला पार्ट।